Weather forecast की बात करें हमारे Northeastern रीजन में सात अक्टूबर की बात करें तो सात अक्टूबर को एक्सपेक्ट कर रहे हैं अधिकांश स्थानों पर हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की अति संभावना है और आठ, नौ और दस अक्टूबर को अरुणाचल प्रदेश के कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की अति संभावना है। हमारा दूसरा सब डिवीज़न है Assam मेघालय। यहाँ के फोरकास्ट की बात करें तो 6 अक्टूबर को हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं अधिकांश स्थानों पर हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की अति संभावना है। एक या दो स्थानों पर भारी से अति भारी वर्षा होने की संभावना है और साथ ही साथ एक या दो स्थानों पर अत्यंत भारी वर्षा भी होने की अति संभावना है। सात अक्टूबर को हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं Assam और मेघालय सब डिवीज़न के अधिकांश स्थानों पर हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की अति संभावना है। साथ ही साथ एक या दो स्थानों पर भारी वर्षा भी होने की अति संभावना है और इसके साथ साथ एक या दो स्थानों पर थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग भी होने की संभावना है। आठ अक्टूबर की बात करें तो आठ अक्टूबर को हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि Assam मेघालय सब डिवीज़न के अधिकांश स्थानों पर हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की अति संभावना है और 9 और 10 अक्टूबर को एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कुछ यहाँ के कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की अति संभावना है। सात अक्टूबर को हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि यहाँ के अधिकांश स्थानों पर हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की अति संभावना है। आठ और नौ अक्टूबर को एक्सपेक्ट कर रहे हैं कुछ की नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा सब डिवीज़न में के कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की अति संभावना है और 10 अक्टूबर को यहाँ के अधिकांश स्थानों पर हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की अति संभावना है। Weather forecast की बात करें हमारे Northeastern रीजन में सात अक्टूबर की बात करें तो सात अक्टूबर को एक्सपेक्ट कर रहे हैं अधिकांश स्थानों पर हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की अति संभावना है और 8, 9 और 10 अक्टूबर को अरुणाचल प्रदेश के कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की अति संभावना है। हमारा दूसरा सब डिवीज़न है Assam मेघालय। यहाँ के फोरकास्ट की बात करें तो 6 अक्टूबर को हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं अधिकांश स्थानों पर हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की अति संभावना है। एक या दो स्थानों पर भारी से अति भारी वर्षा होने की संभावना है और साथ ही साथ एक या दो स्थानों पर अत्यंत भारी वर्षा भी होने की अति संभावना है। सात अक्टूबर को हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं Assam और मेघालय सब डिवीज़न के अधिकांश स्थानों पर हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की अति संभावना है। साथ ही साथ एक या दो स्थानों पर भारी वर्षा भी होने की अति संभावना है और इसके साथ साथ एक या दो स्थानों पर थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग भी होने की संभावना है। आठ अक्टूबर की बात करें तो आठ अक्टूबर को हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि Assam मेघालय सब डिवीज़न के अधिकांश स्थानों पर हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की अति संभावना है।
और 9 और 10 अक्टूबर को एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कुछ यहाँ के कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की अति संभावना है। 7 अक्टूबर को हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि यहाँ के अधिकांश स्थानों पर हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की अति संभावना है। 8 और 9 अक्टूबर को एक्सपेक्ट कर रहे हैं कुछ की नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा सब डिवीजन में के कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की अति संभावना है और 10 अक्टूबर को यहाँ के अधिकांश स्थानों पर हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की अति संभावना है।